हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, प्रणाम। आप सभी का mechanical at ease YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Tamilnadu state transport corporation limited के बारे में। यहाँ पर Apprentices के लिए कुछ वैकेंसीज आउट हुई हैं, उन्हीं के बारे में हम बातचीत करेंगे और देखेंगे कि क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन्होंने रखा है। Notification for engagement of graduate and diploma apprentices under the Apprenticeship Act 1973 for the year 2022-23। TNSTC Villupuram, TNSTC Kumbakonam, TNSTC Salem, TNSTC Madurai, TNSTC Dindigul, TNSTC Dharmapuri, TNSTC Virudhunagar and SETC TN Chennai. ये इतनी जगहें हैं जहां पर ये एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किए गए हैं for the vacancies of graduate और Diploma Apprenticeship. तो जो भी छात्र ग्रेजुएट हैं या फिर Diploma होल्डर हैं इंजीनियरिंग में, वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन और Diploma 2020, 2021 या फिर 2022 में पास आउट किया हो। अब बात करते हैं मंथली Stipend कितना मिलेगा। तो जो Graduate Apprenticeship के रूप में जाएंगे उनको per month 9000 Stipend मिलेगा और जो Diploma के आधार पर Diploma Apprenticeship के रूप में जाएंगे उनको 8000 per month Stipend मिलेगा। अब बात आती है Training का समय कितना रहेगा, तो एक साल का समय रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं TNSTC रेजिन, तो कौन-कौन सी जगहें हैं जहां पर ये वैकेंसीज आउट हुई हैं। तो टोटल आप यहाँ देख सकते हैं 8 जो प्लेस हैं वो ऐसे हैं जहां पर ये वैकेंसीज आउट हुई हैं। अगर हम बात करें कौन से फील्ड में ये वैकेंसीज हैं, तो mechanicalengineering में और ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में ये वैकेंसीज हैं। और ग्रेजुएट जो अप्रेंटिसशिप है उसके लिए कितनी वैकेंसी है, पर प्लेसेस के आधार पर ये वैकेंसीज बताई हैं और टोटल 169 है। इसी तरीके से Diploma अप्रेंटिसशिप के लिए जो कुछ वैकेंसीज हैं उनको भी एक्सप्लेन किया है पर प्लेसेस के आधार पर, और टोटल अगर हम देखें तो 177 वैकेंसीज हैं और टोटल यहाँ पर आप देख लीजिए 346 वैकेंसीज हैं। अब बात आती है मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो सबसे पहले Category 1 की बात करते हैं, यानी कि Graduate Apprentices की बात करते हैं। तो इसके लिए आपके पास डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी, यानी कि जो दो ब्रांच हैं Mechanical, ऑटोमोबाइल, तो इनमें से किसी भी स्पेशलाइजेशन में आपने अपनी डिग्री की हो तो आप Category 1 के रूप में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार Category 2 की बात करते हैं, यानी कि Technician Apprentices या फिर इसे हम बोलते हैं Diploma Apprentices. इसके लिए चाहिए कि आपके पास Diploma होना चाहिए इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में, यानी कि जो आपको ब्रांच बताई है Mechanical और इलेक्ट्रिकल, किसी भी स्पेशलाइजेशन में अगर आपने Diploma किया है then you are eligible. Duration of training आपको बता दिया एक साल रहेगा। Previous training experience, candidate who have already undergone or are currently undergoing apprenticeship under Apprenticeship Act 1973 and or having 1 year or more experience are not eligible to apply. तो ये बात ज़रूर ध्यान दें, जो कैंडिडेट्स अप्रेंटिसशिप पहले कर चुके हैं या फिर पहले कहीं कर रहे हैं वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। ठीक है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा तो आपको बता दें, आप जो डाटा इनको देंगे यानी कि आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे उसमें जो भी डिटेल भरेंगे, यानी कि आपकी मार्कशीट में कितने मार्क्स हैं, आपके टेंथ में कितने हैं और आपकी ग्रेजुएशन में कितने हैं, Diploma में कितने हैं, उसको आधार मानते हुए आपकी मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी एंड आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो सभी जगहों के लिए ये registration and submission of application अलग-अलग ये कोड है, तो आप चेक कर सकते हैं।
अब दो बातें ध्या, आपको ध्यान में रखनी है। ऐसे छात्र जिन्होंने नेशनल वेब पोर्टल पर पहले रजिस्ट्रेशन कर लिया है वो तो जाएं इस बॉक्स के माध्यम से, और जिन्होंने पहले इनरोलमेंट नहीं किया है नेशनल वेब पोर्टल पे तो पहले एमएचआरडी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके इनरोलमेंट करें, अपना एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करें, फिर आगे की जो भी गतिविधियां हैं वो कंप्लीट करें। ठीक है जी। और इनकी ये जो मेल है इन पर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं ताकि आप इनरोलमेंट वेरिफिकेशन करवा सकें। तो अपनी मेल आईडी इनको भेज देना कि ये आपकी ऑफिशियल मेल है और आप ये मेल ही चलाएंगे इस तरीके से। अब बात आती है Important Dates. तो चार दिन हो चुके हैं यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म फिल होते हुए, और NATS जो पोर्टल है उस पर इनरोल करने की अंतिम तिथि है 12 दिसंबर। और जो ये वैकेंसीज आउट हुई हैं अप्रेंटिसेस के लिए, उसके लिए उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर अप्लाई करने की अंतिम तिथि जो है वो है 18 दिसंबर। उसके बाद 23 दिसंबर 2022 को शॉर्ट लिस्टेड जो लिस्ट है वो डिक्लेयर कर दी जाएगी। उसके बाद जनवरी 2023 के पहले या दूसरे सप्ताह में सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा उन छात्रों को जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, आशा करते हैं आपको सब बातें क्लियर हो गई होंगी। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।